हेलो दोस्तों, EDU TERra एक बार फिर से लेकर आया आपके लिए CURRENT AFFAIRS-6, जहां पर मैंने टॉप टेन क्वेश्चंस को लिया है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन, डिजिटल बाढ़ रिपोर्टिंग प्रणाली का इस्तेमाल करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? असम, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा असम। आइए इसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी कर लेते हैं। तो ये देखिए, आठ मई दो हज़ार इक्कीस को असम के मुख्य सचिव जिष्णु बरुआ ने असम राज्य में एक digital real time flood reporting और सूचना प्रबंधन प्रणाली का शुभारंभ किया है। एफ आर आई एम एस के शुभारंभ के साथ असम भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसके पास ऑनलाइन बाढ़ रिपोर्टिंग प्रणाली है। ब्रह्मपुत्र नदी के बहाव के साथ असम हर साल भयंकर बाढ़ और मिट्टी के अपरदन का शिकार होता है। आप सभी लोग न्यूज़ में सुनते ही होंगे, ब्रह्मपुत्र नदी में बाढ़ आने के कारण भारी नुकसान, गांव बह गए। एफ आर आई एम एस एक डिजिटल वास्तविक समय रियल टाइम बाढ़ रिपोर्टिंग प्रणाली है। असम राज्य आपदा प्रबंधन एजेंसी और संयुक्त राष्ट्र बाल कोष द्वारा संयुक्त रूप से इसे विकसित किया गया है। तो अब आप समझ गए होंगे, अब आप जान चुके हैं कि भारत का वो पहला राज्य कौन सा है, वो राज्य है असम। तो आइए अब हम चलते हैं अपने दूसरे प्रश्न पर। क्वेश्चन नंबर टू, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? बीस मई, बारह मई, इक्कीस अप्रैल, बीस अप्रैल। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बारह मई। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या इस वीडियो को, CURRENT AFFAIRS को पहली बार देख रहे हैं, तो हमारे यूट्यूब चैनल EDU TERra को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? बारह मई को मनाया जाता है। आइए इसके बारे में भी थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं हम लोग। ये देखिए, हर साल बारह मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया जाता है, INTERNATIONAL NURSE DAY 2021। यह दिन हर साल फ्लोरेंस नाइटिंगेल के जन्मदिन की वर्षगांठ के तौर पर मनाया जाता है। आज दुनिया भर के ज़्यादातर देश कोरोना वायरस महामारी से जूझ रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस इस भयंकर महामारी के बीच खास महत्व रखता है। तो इसीलिए इस प्रश्न को लिया गया है कि आप देख पा रहे हैं कि जो ये नर्स हैं, इस कोरोना काल में भी तन मन धन से हमारे मरीजों की सेवा करने में जुटी हुई हैं। तो एक बार फिर से आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस बारह मई को मनाया जाता है। और इस पर एक प्रश्न और भी बन सकता है कि किसके जन्म दिवस की वजह से मनाया जाता है, तो उसका उत्तर हो जाएगा फ्लोरेंस नाइटिंगेल के जन्म दिवस की वर्षगांठ के तौर पर मनाया जाता है। तो अब हम चलते हैं अपने प्रश्न नंबर तीन पर। तो ये हमारा तीसरा प्रश्न आ चुका है, म्यूकर माइकोसिस क्या है? ध्यान से सुनिए प्रश्न को, म्यूकर माइकोसिस क्या है? ए, जानवरों में पाया जाने वाला विटामिन, बी, एक तरह का सलाइवा, सी, एक बीमारी, डी, इनमें से कोई नहीं। या आइए इसका उत्तर जान लेते हैं। तो इसका उत्तर है एक बीमारी। अब इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी अपनी बढ़ा ली जाए, यानी म्यूकर माइकोसिस, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सी। अब आइए देखते हैं। तो ये देखिए, म्यूकर माइकोसिस एक तरह का काफ़ी दुर्लभ फंगल इन्फेक्शन है, इसीलिए इसका आंसर आया है सी, क्योंकि ये एक बीमारी है, फंगल इन्फेक्शन है जो शरीर में बहुत तेज़ी से फैलता है। इसे ब्लैक फंगस भी कहा जाता है। तो अब आपका यहाँ एक और क्वेश्चन बन सकता है कि ब्लैक फंगस किसे कहा जाता है। म्यूकर माइकोसिस इन्फेक्शन दिमाग, फेफड़े या फिर स्किन पर भी हो सकता है। इस बीमारी में कई के आंखों की रोशनी चली गई, तो वहीं कुछ मरीजों के जबड़े और नाक की हड्डी गल जाती है। अगर इसे समय रहते कंट्रोल न किया गया तो इससे मरीज की मौत भी हो सकती है। यह मुख्य रूप से उन लोगों को प्रभावित करता है जो स्वास्थ्य समस्याओं के लिए दवा पर हैं, यानी उनके अंदर की जो रोग प्रतिरोधक शक्ति है वो कम हो गई है। वैसे इसके बारे में थोड़ी जानकारी और बता दें कि जो कोरोना से पीड़ित लोग जिनको लंबे समय तक वेंटिलेटर पर रखा गया और ठीक हो रहे हैं, उनके अंदर इस बीमारी को पाया जा रहा है। तो आइए चलते हैं प्रश्न नंबर चार पर। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने निम्न में से किसे नए कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? जोस जे कट्टूर, राहुल सचदेवा, राजेश खुल्लर, सुधीर सीतापति। तो इसका उत्तर हो जाएगा जोस जे कट्टूर। तो आइए थोड़ा सा इनके बारे में हम लोग और चर्चा कर लेते हैं, जानकारी ले लेते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने जोस जे कट्टूर को नए कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। कार्यकारी निदेशक के रूप में पदोन्नत होने से पहले ये जो कट्टूर साहब थे, ये कर्नाटक के क्षेत्रीय निदेशक के रूप में बेंगलुरु क्षेत्रीय कार्यालय आरबीआई का नेतृत्व कर रहे थे। यानी इससे पहले वो कहाँ पर थे? बेंगलुरु क्षेत्रीय कार्यालय का नेतृत्व कर रहे थे। कट्टर को 30 साल से अधिक का अनुभव है। वो अपने सेवा के दौरान तमाम जगहों पर उन्होंने कार्य किया है। तो ये थे जोस जे कट्टूर, जिनको अभी आरबीआई ने कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। तो आइए अब हम चलते हैं अपने प्रश्न नंबर पाँच पर। सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा, जिन्होंने अभी हाल ही में असम के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है, वे असम के कौन से मुख्यमंत्री हैं?
कौन से नंबर पे मुख्यमंत्री हैं? ऑप्शन को देख के ऐसा लग रहा है, बारहवें, चौदहवें, पंद्रहवें या फिर सोलहवें। तो अभी हाल ही में असम में चुनाव हुए हैं जहां पर इन्होंने शपथ ली है। तो आइए जान लेते हैं इसका उत्तर। तो इसका उत्तर हो जाएगा सी, पंद्रहवें, यानी सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा, जिन्होंने अभी हाल ही में असम के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है, वो असम के पंद्रहवें मुख्यमंत्री बन चुके हैं। तो आइए इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी और कर लेते हैं। तो ये देखिए आ चुके हैं। हिमंत बिस्वा शर्मा ने 10 मई 2021 को असम के पंद्रहवें मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली है। शपथ ग्रहण समारोह में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ ही कई अन्य नेता भी मौजूद थे। उन्हें राज्यपाल जगदीश मुखी ने शपथ दिलाई। अब आपका एक प्रश्न यहाँ ऐसे भी पूछा जा सकता है कि असम के राज्यपाल कौन हैं, तो वो कौन है? जगदीश मुखी, जिन्होंने शपथ दिलाई। दूसरा एक प्रश्न ये भी बन सकता है कि मुख्यमंत्री को शपथ कौन दिलाता है, तो भारतीय संविधान के हिसाब से मुख्यमंत्रियों को शपथ राज्यपाल दिलाते हैं। हिमंत बिस्वा शर्मा को सर्वसम्मति से बीजेपी विधायक दल का और उसके बाद फिर से असम में एनडीए विधायक दल का नेता चुना गया था। तो ये थी सीएम साहब के बारे में जानकारी। अब आइए चलते हैं प्रश्न नंबर छः पर। किस प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी को Laureus World Sportsman of the Year 2021 award से सम्मानित किया गया है? तो बहुत आसान प्रश्न है, बिल्कुल अभी हाल ही की बात है। तो Roger Federer, Mahesh Bhupathi, Rafael Nadal, Somdev Devvarman. तो इसका उत्तर हो जाएगा राफेल नडाल, जिसको sportsman of the year 2021 award से सम्मानित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने पाकिस्तान के किस खिलाड़ी को अप्रैल महीने का बेस्ट क्रिकेटर चुना है? इमामुल हक, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, शादाब खान। तो ये भी बहुत हाल की घटना है, इसका उत्तर हो जाएगा Babar Azam, option number B. तो हम लोग थोड़ा सा बाबर आजम के बारे में और जान लेते हैं, क्योंकि ये कोई बहुत पुराना नाम नहीं है, हाल ही की बात है, हाल ही की घटना है। तो आइए बाबर आजम के बारे में जानकारी कर लेते हैं हम लोग। तो ये बाबर आजम आ चुके हैं हमारे सामने। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम को अप्रैल महीने का बेस्ट क्रिकेटर चुना है। बाबर आजम का प्रदर्शन साउथ अफ्रीका और जिम्बाब्वे के खिलाफ खेले गए मैचों में बेहद शानदार रहा। यह पहला मौका है जब भारत के अतिरिक्त किसी और देश के खिलाड़ी ने यह अवार्ड अपने नाम किया है, यानी ये पहली बार है, इसलिए ये महत्वपूर्ण है। तो आइए प्रश्न नंबर आठ पर चलते हैं। निम्न में से किस देश ने हाल ही में इबोला के बारहवें प्रकोप के अंत की घोषणा की है? Rwanda, Kenya, Ghana, Congo.
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कांगो। कांगो ने अपने देश में हाल ही में इबोला के बारहवें प्रकोप के अंत की घोषणा कर दी है। तो दोस्तों, आपको मालूम होगा कि इबोला भी एक प्रकार का वायरस है, तो ये भी आपके लिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है। तो आइए थोड़ी सी जानकारी, थोड़ी सी बात दो चार लाइनों की हम कर लेते हैं इबोला और इस कांगो के बारे में। कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य ने हाल ही में इबोला के बारहवें प्रकोप के अंत की घोषणा की है। इबोला इबोला वायरस की खोज 1976 यानी 1976 में हुई थी। पश्चिम अफ्रीका में इबोला का 2014 से 2016 तक का जो प्रकोप था वो सबसे बड़ा प्रकोप था। तो बहुत ही ख़तरनाक वायरस था। एक बार भारत में भी आपको सुनने को मिला होगा, लेकिन उतना प्रभावी नहीं रहा। तो आइए प्रश्न नंबर नौ पर चलते हैं। किस राज्य सरकार ने हाल ही में कोरोना रोगियों के लिए आयुर्वेदिक टेलीमेडिसिन सुविधा शुरू की है? पंजाब, केरल, कर्नाटक या फिर हरियाणा? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा हरियाणा। हरियाणा राज्य ने अपने यहाँ पर कोरोना मरीजों के लिए या कोरोना रोगियों के लिए आयुर्वेदिक टेलीमेडिसिन की सुविधा शुरू की है। तो अब हम चलते हैं आज के इस वीडियो के आखिरी और दसवें प्रश्न पर। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आगामी किसी भी परीक्षा के लिए। तो देखिए प्रश्न नंबर दस, महात्मा गांधी के किस पूर्व निजी सचिव का हाल ही में निधन हो गया है? वी कल्याणम, राहुल सचदेवा, अनिल गांधी, कमल महाजन। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो होगा वी कल्याणम। तो हम लोग वी कल्याणम के बारे में थोड़ी सी जानकारी और कर लें। देखिए ये जानकारी जो होती है, जब हम लोग थोड़ा सा डिटेल पढ़ लेते हैं तो वो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में आ जाती है। कोई पिक्चर देख लेते हैं उसके साथ में तो वो हमारे दिमाग में ज़्यादा दिनों तक बनी रहती है। तो जैसे क्वेश्चन के साथ हम इस जानकारी को भी साथ में रखते हैं, जिससे कि अगर प्रश्न आ जाए तो आपने पढ़ा है तो अच्छी तरीके से वो समझ में आ जाता है। तो आइए जान लेते हैं। महात्मा गांधी के पूर्व निजी सचिव वी कल्याणम का निधन हो गया है। कल्याणम उन्नीस में बापू के निजी सचिव बने थे। तो देखिए ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि किस सन में वो निजी सचिव बने थे और 1948 में उनकी हत्या के समय तक वह इस पद पर तैनात थे। ये भी प्रश्न हो सकता है गांधी जी की हत्या किस सन में हुई।
वे बंगाली, गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेज़ी में कुशल थे। वे महात्मा गांधी के कट्टर अनुयायी थे और 1960 के दशक में राजा जी के साथ भी जुड़े थे। कल्याणम का जन्म 1922 में शिमला में हुआ था। तो मुझे उम्मीद है कि ये प्रश्न भी आपको अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे CURRENT AFFAIRS अच्छे लगें तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।